हलो और वेलकम फ्रेंट्स टैले प्राइम सिखने की सिर्ज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वडियो टैले प्रैम क्या मरे एक वीवर है जिनका सवाल है कि सर टैले प्रैम में मेरा जीस्टी एकर क्यों केलकुलेट नहीं हो रहा है तो दिखे जीस्टी नग कैलकुलेट होने के पिछे कई वज़े हैं हो सकती है अब क्या क्या वज़े है जिससे जीस्टी कैलकुलेट नहीं हो रहा है और ये सारी प्रॉब्लम जो आ रही है वो क्यों आ रही है इन सब बातों पर एक डीटेल में विडियो ये बना रहा हूँ इससे आपको ये पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा कि क्यों आकिरकार जीस्टी हमारा कैलकुलेट नहीं होता है एक तो पहला काम कि आप ठीक से एक्टिवेट नहीं करते अब चाहे आप टैली यार्पी नाइन की बात कीजिए चाहे आप टैली प्राइम के बारे में बात की ही रहा है ठीक है अगर आपको नहीं दिख रहा हो तो गेट्वे अफ टैली प्रेस कर लिजेगा वहाँ से कंपनी क्रियेशन वाला फॉर्म खुल जाता है फिलाल हमें यहां पर क्रियेट कंपनी दिख रहा है उपर ही तो यहां पर जाकर कि करसर अमरा यहीं पर है हम सिधा एंटर कर देते हैं तो एंटर करते ही नया फॉर्म खुलेगा ठीक है अब यह जो नया फॉर्म है इसमें हमें कंपनी का नाम देना होता है ठीक है तो यहां पर मैं कंपनी का नाम दे देता हूँ मा शॉप ठीक है यह हमने लिख दिया एंटर किया एंटर किया और यहां पर लोकल एरिया का एड्रेस आएगा तो हमने यहाँ पर नियू कॉलोनी देवरिया रख दिया है लोकल एरिया का एड्रेस ठीक है यहाँ पर जैसे ही आते हैं तो यहाँ पर स्टेट का नाम आना कमपलसरी है तो यहाँ यू प्रेस करूँगा और यहाँ पर यू प्रेस करके उत थोड़ी से होती है वो मैं हर वीडियो में लगबग समझाता ही हूँ यह आपका financial year start होने का डिट है अगर आप UAE या साओधी अरभिया जैसी countries से belong करते हैं तो वहाँ पे financial year शुरू होता है एक जन्वरी से चीक है लेकिन हमारे इंडिया में और maximum जगों पर एक अप्रेल से ही date रखी है लेकिन काम हमारा कप्चे सुरू हो रहा है काम हमारा सुरू हो रहा है दो साथ दो अजार चौबिस से तो वो date यहाँ पर आएग अब एंटर करके दिखिए यह INR जो है formal name है Indian currency का तो यह मैंने दे दिया है अब क्या करना है एंटर करके इसे accept करा लेना है और accept करात date नहीं है मतलब open नहीं हुई है तो यहां लिखा हुए show more features तो यहां पर जाके double click कीजिए तो यह yes वाला option खुल जाता है इस पर click करके enter कर दिजिए तो देखिए अब कुछ और option भी खुल गया है और भी option यहां देखना चाहते हैं तो यहां पर यह जो no है इसको भी yes कर करेंगे तो आपका जेस्टी calculate नहीं होगा यह ध्यान लखेगा यहां पर वाई बटन प्रेस कीजिए और एंटर कर दीजिए जैसा ही एंटर करते हैं तो यहां पर रजिस्टिशन टाइप active दिखा रहा है और यहां पर आप देखेंगे state तो हमरा उतरपदेशी है दू तरी करने या regular ही रखना है तो regular रख दिया इस option को no रखना है आपको से से अफ़व सेखेंगे ज ही रहेगा यह भी आपको ध्यान देना है ठीक है इसके बाद करने यहां पर एंटर करना है यहां पर एंटर करना है हैं तो यह accept वाली window आ जाती है इसको accept करा लिजेगा ठीक है इसके बाद देखिएगा यह नया option teleprime में आया हुआ है set oblique alter company gst rate and details for other details तो इसको भी yes करना यह पहले भी था तो थोड़ा सा नीचे था तो आपको शायद ज्यादा अब ब्रेड वर्जन में यहां पर आ गया है तो यहां पर yes करके एंटर कर दीजेगा अब जैसे एंटर करते हैं तो यह option खुलता है ठीक है आप चाहे तो इसको undefined not defined ही रहने दे सकते हैं लेकिन यहां पर आपको gst की rate को define तो करना ही होगा तो यहां पर आकर कि specify details here आप कर सकते हैं ठीक है यह specify slab based rates भी कर सकते हैं तो पहला ही option हम रखते हैं और यहां पर taxable और यहां पर 12% का by default gst हमने लगा दिया है evay bill कम से कम 50,000 रुपे का माल खरीदा या बेचा जाना चाहिए तभी तो evay bill मिलेगा यह तो आपको पता ही है threshold limit और 50 km की भी limit होती है यह भी आपको पता ही होगा ठीक है एंटर करते हैं और इसको accept कराते हैं एंटर एंटर करके ठीक है तो यहां पर इसको एंटर एंटर एं चलना है तो receipt voucher में हम 5 प्रेस करके और जैसे ही receipt voucher में आते हैं तो देखते हैं कि यह single entry mode है तो double entry mode में लाने के लिए change mode पर जाएंगे यह shortcut की control के साथ edge प्रेस कर सकते हैं यहां पर double entry mode करेंगे इसे और जैसे double entry mode करते हैं तो enter करेंगे और enter करने के बाद यहां पर create option दिख लेकिन अभी ये double entry मोड में जरूर हो गया है लेकिन हमें यहां से क्या करना है एक shortcut की प्रेस करनी है और वो shortcut की आप प्रेस कर सकते हैं यहां पर दीये configure दिया हो यहां पर भी click कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर दीद करना है तो यहां तो यहाँ पर जाके एंटर सिर्फ आपको कर देना जैसे एंटर करते हैं तो यह window open होती है laser creation वाली यहाँ पर laser बना लेंगे सबसे असान है ठीक है तो अभी क्या करना है यहाँ पर capital का एक laser बनाना है तो यहाँ पर लिखा capital account क्योंकि company में लगाया जान वाला fund capital ही कहलाता है य इस तरीके से करेंगे ठीक है लेकिन अभी देखिए यहाँ पर कहानी यह हो गई है कि यहाँ पर भी credit आ रहा है तो इसको सही करने के लिए यहाँ पर DR लिख दीजिए टाइप कर दीजिए keyboard से हो गया काम और यहाँ पर करके यहाँ पर cash कर दीजिएगा और एंटर करके और receipt voucher में आपको GST ने लगाना जबकि आप capital डाल रहे हैं तो अभी तो आप company में capital लगा रहे हैं ठीक है कितना पैसा आपके पास है वो detail आप company में दे रहे हैं बस इतना ही काम है इस entry का अब जो अगली entry है उसमें हम देखेंगे हमने purchase किया ठीक है तो purchase किया तो supplier party से purchase किया उस supplier supplier ए कि छी samplelier यह कर देते हैं यहाँ पर supplier एंटर करेंगे इसका group होगा sundry creditor तो यहां sundry creditor group डाल दीजिए enter a.nter एंटर करके और इसे भी accept कर वाले जहें लेकिन यहां पर देखेंगे यहां पर चेंज है supplier party का state complaint है यहां पर supplier party का जो state है ना वो यहां पर मैं डाल देता हूं सब्सक्राइब तो यह तमिल नाडू डाल दिया ठीक है अब यहां पर confusion होने वाली है ठीक है तो यह तमिल नाडू जो है supplier party का बनाना होता है तो purchase account हो गया और यहां पर ग्रूप हो जाएगा purchase account का तो पी प्रेस की आप purchase account का ग्रूप आजाएगा एंटर करके और यहां पर देखी यहां पर discount में देना नहीं है तो बाकी सारी details को ऐसे रख दीजेगा कोई भी यहां पर चडखाने नहीं करनी है आपको CPU अगर खरीदा जाएगा बीचा जाएगा तो यह numbers में होगा तो यहां NMS कर दिया एंटर किया और यहां पर NUMBERS फॉर्मल लें दे दिया हमने और UQC code यानि unit quantity code आपको देना है तो यहां पर N press कीजेगा तो numbers आ ही जाएगा एंटर कर दीजे और यहां पर 0 ही रखना इस बा है B सजा तो यहां पर डाल दीए वो B सजा एंटर करेंगे अब नीची आएंगे तो यहां पर GST calculate होना चाहिए क्योंकि हमने GST चालू भी किया था पाट C करके हम laser बना लेते हैं किसका CGST का अब देखिए यहां पर आप CGST का laser बनाएंगे तो calculate ही नहीं होगा अगर लगाए तो duties and taxes का group रहेगा सब कुछ सही रहेगा लेकिन फिर भी calculate नहीं होगा फिर देखिए यहां पर GST की हमने और यहां पर आते हैं तो यह सी CGST हो गया CGST हो गया और यहां पर 0% ही रखना है आपको यहां पर आपको कुछ करना होना नहीं है नॉर्मल राणिंग रखिए एंटर कीजे एंटर कीजे और इसको accept कराईए तकिन जब आप यहां पर आते हैं तो देखते हैं कि यहां पर आपका GST calculate नहीं हो रहा है अब CGST लगेगा न CGST लगेगा सब कुछ सही करने के बाद भी आपका यह आएगा नहीं तो इसलिए यहां पर लेजर लगाएगा कि इसे accept करा लिजे तो देखिए यहां पर automatic calculate हो गया तो यह reason हो सकता है ठीक है आप इस video को ध्याल से देख लिजे और यहां पर अगर आप सारी चीज़ों को follow करते हैं तो आपका सारा काम बहुत असानी सो जाएगा अब यह dispatch कहां से हो रहा है तो dispatch हो रहा है एक shop से लेकिन म तमिल नाडू ठीक है supplier party हमारी कहां की है यूपी की और यह जाएगा कहां तमिल नाडू में ठीक है नाम अगर देना चाहते हैं तो नाम दे सकने हैं फिलाल हमने नन कर दिया ट्रांस्पोर्टर आइडी दे दी जगा मोड दे जगा रोड से आ रहा है कैसे आ रहा है तो हम रोड ही दे दे देते हैं और यहां वैकिल लंबर होगर आ जाएगा और यहां देखिए यह बिंडो आ जाती है कापी ज़्यादा आपको हो जाता है सारी चीजों के लिए और यहां पर आप नारेशन डाल देज़ेगा दग्वूर्स है पर चेस्ट पीवार सी एच एस एडी पर चेस्ट ऑन ग्रेडिट ठेक है यह करके आपको एंटर करके इसे एक्सेट करा लेना है ठीक बटा अब देखो क्या करना यहा पर दो बार डी प्रेस कीजिए आपका यह purchase का बिल आपको दिख जाएगा ठीक है अल्ट कीजिए एंटर कीजिए और यहां पर यहां पर यह बिल आपको दिखाई पड़ेगा ठीक है और इसमें जीस्ट वी calculate हुआ पड़ा है जो कि आई जीस्ट है ठीक है लेकिन यही matter प्रेट प्रेट करके कहा जाएंगे sales voucher में आ जाएंगे sales voucher में party का name है अगर मालीजे cash ही कर दिया हो और एंटर करके एंटर करके आएंगे और यहां पर देखकर कि आपको कुछ करना नहीं है, ऐसे ही रहने देना है, और यहां पर फिर देखिए, ऐसे ये वल, value calculation है, तो यहां पर आप not applicable ही रखिएगा, और enter करते हुए नीचे आ जाईए, और इसको accept करवा लिजे, यह काम हो गया, अब आपके पास CPU है, तो CPU के हम द state का, ठीक है, क्योंकि cash वाला जो है, वो कि state का है, cash में जो purchase हो रहा है, वो same state का है, ठीक है, तो इसलिए यहां पर CGST और SGST का laser apply होगा, तो यह सब दिक्तते हैं कुछ जो आप गलती मत करिएगा, देखिए, यहां CGST apply होई गया, और बाकी SGST apply होई जाएगा, तो यहां पर हो credit, यह भी उधार में बेचा गया, ठीक है, समझे बात को, वो तो उधार में खरीदा गया और यह उधार में बेचा गया, समझे बात को, तो यह काम हो गया, देख रहे हैं, यह entry accept हो गई, तो आपको ऐसे ही entries कर नहीं है, ठीक है न, उमीद करता हूँ बात समझ में आई होग यह purchase के लिए आप payment कर सकते हैं, लेकि sales के लिए आपको payment करने क्या हो शकता ही नहीं, क्योंकि sales में तो already cash में ही sell हुआ है, ठीक है न,